असलाम अलेकुम स्टुडेंट्स वेलकम टू फार गूरूप उप एजुकेशन में हूं सर्वसीम आपका बायोलोजी टीचर लास्ट हमने चैप्टर नमर टू कंप्लेट डिस्स कर लिया था अब हमारे स्टार्ट हो रहे है चैप्टर नमर त्री ठीक तो चैप्टर नमर त् नमर के यहां उसे हम क्लासिकेशन किते हैं कि बिनांपर किये गए है सब कुछ नहीं इस चैप्टर में करेंगे तो पहले हम कुछ pivotal ट्रम्स करेंग गयी है जैसे कि स्पीशी छोगाई टैकजन हो गाए टैक्सन हों मी गया क्लासिफिकेशन हो गई और और norman clature क्योंकि आपको इस chapter पर समझने के लिए आपको इन सारी चीजों को समझना ज़रूरी है तो देख लेते हैं पहले कि species किसे कहते हैं species जानदार हों कहते हैं जो कि आपस में interbreeding कर सकते हूं क्या कर सकते हूं वो इंटरबेडिंग मैंस के sexual contact आप उसमें कर सकते हो और sexual contact के नतीजे में हो किया करें produce fertile office spring करें मैंस कि उनके sexual contact से हो क्या कि office spring पैदा हो और उन से जो पैदा होने वाली office spring वह भी क्या हो परडायल मज़ीद वह भी क्या कर सके है अपनी नसल आगे बढ़ा सके है ठीक जो कि क्या है अंडर नैचरल कर्डिशन है जो कि कुदरती तोर पर होता है यह तो देख लेते हैं हमारे पास आपको भी बहुत सारे जानदार नजर आ रहे हैं जैसे कि आपके पास एक यह जानद को आगे बढ़ा सकते हैं ठीक और और उनकी नसल भी आगे से आगे नसल बढ़ा सकते हैं उसे क्या गएंगे इस पीशी गएंगे तो next time आपास classification classification जैसे कि मैंने भी आपको बताया था classification किसे कहते हैं groups बनाने को कहते हैं तो देख लेते हैं the arrangement of living thing in taxonomic group according to their similarities is called classification means कि इनके जो groups बने जा रहे हैं उनकी बिनापर बने जा रहे हैंäng इसे हम ग्रूपिंग को क्या के रहे हैं classification कहते हैं उसके बाद हम देख लेते हैं taxon क्या होते है mamayi पास taxation कि हमने बीचुके बादा की grouping क्या कहते हैं 일반 और इसबीन के और ग्रूपिंग होती है अब इनके हर गृूप को कि कितने हैं taxon कितने जैसे कि suppose ही हमने groups बना लिए species जैनर, family, order अब इसके हर step को हम क्या कहेंगे उसको एक taxon कहेंगे ठीक जिसमें क्या है एक तर्तीब से groups को रखा गया है hierarchy कहते हैं इन groups को क्या करना है तर्तीब से रखना है means कि अब जो groups बना दिये त्रतीर चोटा पिर उस से चोटा घर तो इस तरह से पूरा करता है उसके बाद यह टेक्जन और क्लासिफिकेशन के बारे में समझा अब इन दोनों की study को केते हैं taxonomy के means कि किस बिना पर classify किया गया है किस बिना पर groups बनाए गए ठीक और इन जानदारों को scientific नेम जो दिये गए हम उसके study करते हैं किस बिना पर इने और क्या नाम scientific नेम दिया गया है ठीक students आप इस चार्ट को देख लेते हैं जो हमने आप रोग की हुई है यहाँ पर आपको एक species नजर आ रही है जैसे कि हम डिस्कूस कर चुके है के जी क्रास होती है और मौल्ड क्रास होती है ठीक अब मौलर्ड क्रास ह मने क्या है किस बिना बर ग्रूप्स बनाएं वह आप से सबसे कम सुटłem्स बहुते हैं किस बिन च्रूप सेसे जादे से बड़ी क्रास मिन्स के इस तरह से 123456789 की क्लास花 हुतै है इसी तरह से स्पीशी के भी यहाँ पर क्या वने हुए ग्रूप बने हुआनाश कि जो सभसे छोटा यूनिट है है एक इसान को लगा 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 एक है उसम के लावा और और किसी किसम का जानदार इसका साथ अटेच हो जहाए जिसे के हमारे पास यहां अपने महलोब में अपने इलाकों में देखा हो गए यहां पर बिली डॉग वगरा आपको नजर आते हैं ठीक अब यह अलग-अलग स्पेशीज हैं जब यह एक साथ रहने लग जाएंगी तो फिर हम इन मुक्तलिफ स्पेशीज से ग्रूप भी क्या कहेंगे जैनस कहेंगे ठीक और जब जैनस अब इस तरह के मुक्तलिफ जैनस जो कि एक साथ रहने लग जाएंगे तो फिर फैमिली फिर फैमिली इस तरह से एक साथ रहने लग जाएंगी ग्रूप बन जाएंगे तो फैमिली से और और से फिर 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 करते हैं इसी बिलावर कहा जाते हैं कि इनसान भी क्या है जानफर के ग्रूप से बिलोग करते हैं तो अभी लास्ट एडिंग रह गई हमारी इसके देख लेते हैं लास्ट हमारे पास है बाइनोमियल नॉमन कलेचर क्या होता है एक लीनियस नाम का scientific name क्यों दिया गया था ठीक तो पहले देख लिए था किस तरह से दिया गया था scientific name जो दिया गया था किसी भी जानदार को वो two names क्यों जो जोएंग रिए गया था जैसे कि आपको नज़र आगे by means क्या होता है two और nominal means होता है name और nomenclature mean होता है system of naming के name देने का जो एक निजाम है ठीक जैसे कि मिसाल के तोर पर ही आप देख सकते हैं यहाँ पर classification हुई है एक animal की यूवें की हुई है ठीक तो जो kingdom है इंसान का वो कौन सा होता है क्या animals होता है जबकि फाइलम कौन सा होता है money El Micores Society ृछ और class होती है mammals ठीक और order होता है Primates और family होती है इसको कैसे जाता है इसका जैनेचकल गले इसकशीजढो इसका नेम होता है जो इसका जैनस होती है न दोनों को जोइंट करके लिया जाता है ठीक एक आ जाता है हमाई पास होमो ठीक और जो एक आ जाता है इसका नाम species means कि दो नेम जोइंट होते हो और इसका एक नाम फॉर्म हो जाता है for example क्या बन जाता है अच्छा जो scientific नेम जो होता है उसको लिखने का जो तरीका है वह तरीका यह कि इसको हमेशा अगर हम computer में या mobile में लिख रहे हैं तो इसको कॉपी बगारा में लिखते हैं तो कॉपी में भी हम इसका letter capital ही लिखते हैं इसको small ही लिखते हैं लेकिं सिर्फ करते हैं कॉपी बगारा में लिखते हैं अगर अगर आप underline नहीं कहते हैं तो यह आपकी mistake count होती है अच्छे स्टुडेंट्स अब हमने देख लिया कि बाइनोमियल नॉमन क्लेचर तो किस तरह से किसी भी जानदार को scientific name दे जाता है तो अब यह discuss कर लेते हैं scientific name क्यों दिया जाता है जिसे कि एक मिसाल ले लेते हैं जिसे कि आप मिसाल ले लें कि पानी है अब पानी को अर्दू में पानी का जाता है ठीक सिंधी में कुछ और का जाता होगा उसके अलावा अगर English में ने खाजाए English में water का जाता है पश्टों पे देखाए तो पश्टों में कुछ और का जाता है इसी तरह से दुनिया के अंदर बहुत सारे मुवालिके जाएंगे बहुत सारे scientist होते हैं हर मुलके अपने अपने scientist होते हैं में वह एक ही नाम होगा ठीक तो means कि अगर पाकिस्तान में और मोसेपियंस कहते हैं scientific name इनसान के तो इंडिया में भी कहते होंगे भंगलादेश में भी कहते होंगे अमेरिका में भी चाइना ही ठीक सब जगा पर क्या एक ही नाम से यह जाना जाता होगा तो यही benefit हुआ था हमा scientist की अपनी जुबान होती और जब भी कोई बंदा किसी दूसर मुल्क जाता तो वह उसकी study बेगार हो जाती तो students आज हमने कुछ important terms को discuss किया तो इंशाला ताला हम next videos में मज़ीद lectures को discuss करेंगे जब तक के लिए अल्ला हाफिस